नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक नौलेच चैनल में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जेश्टा मवस्य की डेट क्या है, शुब मुहुर्थ क्या है और महत्व क्या है आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको वमारे चैनल के नए-नए अपडेट्स मिलते रहें इंस्ट्रग्राम पेज को भी फॉलो करें हिंदु धर्म में आमवस्य तिथी का विशेश महत्व है साल में बारा आमवस्य होती है सभी आमवस्य का अपना महत्व है लेकिन जेश्ट आमवस्य बहुती महत्वून मानी जाती है क्योंकि इसे दिन पती की लंबी उम्र के लिए सुहागी ने वट सावित्री का व्रत करती है जेश्ट आमवस्य पर शनी जैनती भी मनाई जाती है जेश्ट आमवस्य पर सनान दान पूजा वरत करने से शनी देव, विश्णु जी और शंकर भगवान का आशिरवात प्राप्थ होता है आए जानते हैं जेश्ट आमवस्य की डेट क्या है? मुहुर्त और महत्व इस साल जेश्ट आमवस्य 19 मई 2023 दिन शुक्रवार को है इस दिन पवित्र जल में सनान और वरत रखने की भी परंपरा है मानित है इस से साथ जन्म के पाप धुल जाते हैं और पित्रों का आशिरवात प्राप्थ होता है पंचांक के जेश्ट आमवस्य दिधी की शुरुवात 18 मई 2023 को शाम 9 बच कर 42 मिनिट पर होगी और इसका समापन 19 मई 2023 को रात 9 बच कर 22 मिनिट पर होगा वट सावित्री पूजा मुहर्त सुब पाच बच कर 43 मिनिट से सुब आट बच कर 58 मिनिट तक शन्यदेव की पूजा मुहर्त है शाम 6 बच कर 42 मिनिट से रात 7 बच कर 3 मिनिट तक शन्यदेव की पूजा सुरियास्त के बाद फली भूत होती है चलिए जानते हैं जेश्ट अमवस्य का महत्व जेश्ट अमवस्य के दिन पवित्र नदी में सनान के बाद घाट पर ही तरपन करने से पित्रों की आत्मा त्रिप्त होती है इसके प्रभाव से साधक की जीवन में अपार खुशियों का आगमन होता है इस दिन शनी दोश से बचने के लिए वरत उपवास करते हुए पीपल के पेड़ के नीचे बैठ कर शनी मंतर का जप और पेड़ की 108 बार परिक्रमा करने का विधान है इस दिन महिलाएं अपने पती और बच्चों की लंबी उम्र की कामना से बरगत की पूजा और वरत उपवास करती है जानकारी पसंदाई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें धन्यवाद